हेलो दोस्तों, हीरो कंपनी ने अपनी न्यू ग्लैमर xtec को लॉन्च कर दिया है। तो आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा इस बाइक का प्राइस कितना है, कितने वेरिएंट में इस बाइक को लॉन्च किया गया है और इस बाइक में क्या कुछ नया फीचर हमें देखने को मिल रहा है। तो आपको इस वीडियो में सारा डिटेल्स देखने को मिलेगा, तो आप लोग वीडियो पर बने रहिए। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट न करते हुए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ग्लैमर के लेटेस्ट वर्जन में स्टैंडर्ड मॉडल की तुलना में कई न्यू फीचर को ऐड किया गया है। तो सबसे पहले हम इसके कुछ हाईलाइटेड फीचर के बारे में बात करते हैं। न्यू ग्लैमर xtec में आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का फंक्शन देखने को मिल रहा है। साथ ही इस बाइक में turn by turn navigation system भी दिया गया है और साथ ही इसमें इंटीग्रेटेड यूएसबी चार्जर और एक एलईडी हेडलैम्प जैसे फीचर भी देखने को मिल रहा है। न्यू मॉडल में इंस्ट्रूमेंट कंसोल में भी स्टैंडर्ड वर्जन से काफ़ी ज़्यादा डिटेल शो होगा। इसमें gear position indicator, eco mode, tacho mode, real time mileage indicator जिसको आर टी एम आई बोलते हैं, ये सारा कुछ न्यू ग्लैमर xtec में दिया गया है। और दोस्तों एक बात मैं और आप लोगों को बता दूं, इसका जो अभी तक है ऑफिशियल वीडियो आउट नहीं हुआ है, बट इनका जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर इस बाइक को इंक्लूड कर दिया गया है। उसमें आप जाके इस बाइक के सारे डिटेल्स को देख सकते हैं। आपको जो हीरो मोटर कंपनी का ऑफिशियल वेबसाइट है मेरे इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, तो वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। और ये जो इमेज आप देख रहे हैं अभी, ये उनके ऑफिशियल वेबसाइट से लिया गया है, इमेज इसमें शो हो रहा है। तो आप ये जान लीजिए कि इसका जो मैं वीडियो नहीं दिखा पा रहा हूँ तो इसका यही कारण है कि हीरो कंपनी ने अभी इसका कोई ऑफिशियल वीडियो को आउट नहीं किया है। हो सकता है ये ना भी करे, बट जो भी वीडियो रिव्यू वाला वीडियो आएगा वो तो शोरूम पर जाने के बाद जब डीलरशिप के पास ये बाइक आ जाएगी तब इसका वीडियो देखने को आपको मिल जाएगा आपको इसी चैनल पर। तो चलिए अब पॉइंट पर आते हैं। तो और भी न्यू ग्लैमर xtec के कुछ फीचर के बारे में बात करें तो इस बाइक में side stand cut off switch का भी ऑप्शन मिल रहा है, अब आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। साथ ही इस बाइक में बैक एंगल सेंसर भी यूज किया गया है। इसका फ़ायदा ये होता है कि जब भी बाइक आपकी गिरती है, जब ये गिरने की स्थिति में होती है तो उस टाइम आपका जो इंजन है वो ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा, तो इससे आपको एक सेफ्टी प्रदान हो जाता है। वहीं इसके इंजन की बात करें तो हीरो ग्लैमर xtec में 125 सीसी का बी एस सिक्स इंजन दिया गया है, जो एक्सेंस प्रोग्राम एफ I technology से लेस है। कंपनी के मुताबिक ओल्ड वाले ग्लैमर से इसमें आपको सेवन परसेंट ज़्यादा माइलेज मिलेगा। इस बाइक में 7500 आरपीएम पे 10.7 बीएचपी का पावर और 6000 आरपीएम पे 10.6 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही इस बाइक में आई थ्री एस और ऑटो सेल टेक्नोलॉजी जैसे फीचर भी मिल रहे हैं। और गाइस वहीं लुक और डिज़ाइन की बात करें तो हीरो ग्लैमर xtec में एलईडी हेडलैम्प के एस शेप का पोजीशन लैंप भी मिलता है। कंपनी का दावा है कि इस लैंप में 34% ज़्यादा रोशनी मिलेगी। xtec वेरिएंट में स्टाइलिंग की बात करें तो इसमें three D branding, rim tape और न्यू मेट कलर के लिए ब्लू एक्सेंट शामिल किया गया है। अगर इसके वेरिएंट की बात करें तो इस बाइक को दो वेरिएंट में लॉन्च किया गया है, एक ड्रम ब्रेक वेरिएंट, एक डिस्क ब्रेक वेरिएंट। जो बेस मॉडल है, उस जो बेस वर्जन है जिसमें दोनों व्हील में आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिलेगा, जबकि जो प्रीमियम मॉडल है उसमें आपको 240 एम एम का फ्रंट में डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाएगा। साथ ही इस बाइक में जो रियर टायर है उसको भी थोड़ा सा मोटा बनाया गया है, थोड़ा सा मोटा टायर साइज़ दिया गया है, जैसा कि आप स्क्रीन पर अभी टायर साइज़ का इमेज देख सकते हैं। वहीं इस बाइक में आपको 180 mm का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जा रहा है। न्यू ग्लैमर xtec अपने क्लास में फर्स्ट ऐसी बाइक बन गई है जिसमें इतने सारे फीचर देखने को मिल रहा है। वहीं कंपनी का कहना है कि ये बाइक नौजवानों को अपनी ओर आकर्षित कर सकती है। तो दोस्तों चलिए मेन पॉइंट के बारे में बात करते हैं कि इस बाइक का प्राइस कितना है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि ये बाइक दो वेरिएंट में अवेलेबल है मार्केट में, एक है ड्रम ब्रेक, एक है डिस्क ब्रेक। और जो भी मैं ये प्राइस बताऊंगा ये दिल्ली का एक्स शोरूम प्राइस होगा। तो जो ड्रम ब्रेक वेरिएंट है उसका जो एक्स शोरूम प्राइस है दिल्ली का seventy eight thousand nine hundred rupees, मतलब अठहत्तर हज़ार नौ सौ रुपये में ये drum brake variant ex showroom price के साथ अवेलेबल है मार्केट में। वहीं डिस्क ब्रेक वेरिएंट की बात करें तो eighty three thousand five hundred rupees ex showroom Delhi का इस बाइक का प्राइस है। तो दोस्तों ये थे न्यू ग्लैमर xtec के कुछ डिटेल्स जिसके बारे में हमने आपको इस वीडियो में बताया। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको ये बाइक भी पसंद आई होगी। तो अब बात करें वहीं कि ये कब तक शोरूम में अवेलेबल हो जाएगी, तो आप मान के चलिए कि एक से दो हफ्ता में इस बाइक को शोरूम तक डिलीवर कर दिया जाएगा। तो आप शोरूम पे जाके अगर आपको इंटरेस्ट है तो ले सकते हैं। और इससे पहले जो इसका लॉन्च से पहले जो इसका न्यूज़ अपडेट हुआ था, न्यूज़ लीक हुआ था कि ये लॉन्च होने वाली है, तो सबसे पहले यूट्यूब पे मैंने अपना ही वीडियो बना के ही अपलोड किया था, जिसमें सबसे पहले मैंने आपको इस बाइक में क्या कुछ फीचर देखने को मिलने वाला है ये सारा चीज़ें आपको बताया था। तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं कि उस वीडियो में जो भी मैंने बताया है, तो ये जो बाइक लॉन्च हुई है उसमें 90 परसेंट तक वो बातें सही हुई है। तो आपको इस वीडियो में इस चैनल पे यही सारे डिटेल्स देखने को मिलता है, रियर और जेन्युइन अपडेट देखने को मिलता है। तो अगर आपको पसंद आती है मेरे वीडियो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बाइक रिलेटेड न्यूज़ या अपडेट के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि मैं यूट्यूब से पहले इंस्टाग्राम पे ही अपडेट कर देता हूँ, क्योंकि यूट्यूब पे वीडियो बना के अपलोड करने में थोड़ा सा वक्त लगता है, बट जो इंस्टाग्राम है उसमें मैं अप टू डेट हमेशा करते रहता हूँ टाइम टू टाइम। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए RIDE WITH BIKE.